ओम श्री कृष्ण परमात्मने नमाहा श्रीमत भागवत कथा द्रश्टान्त अने अस्य निर्मल मन जनसो मोही पावा मोही कपट चल छित्रन भावा जे मनुष्य निर्मल मननो होई छे ते मने प्राप्त करे छे मने कपट औने छल छिद्र भमतान अफिए सुग्री वने हनुमानने विभीषनने लेवा माते मुखल्या छे तेवो विभीषनने लईने आवे छे मारा भाई ये मने लात मारी ने मारो तिरसकार करे छे रामजी उठी ने उभाथाया कोई जीव रामजी ने शर्ने आवे तो तेवो उठी ने उभाथायी छे तेनु सन्मान करे छे प्रेमनी मूर्ती रामे प्रथम मिलनमा विभीषनने कहुँचे तुमने मारा भाई लक्ष्मन समान प्रिय लागे छे समुद्रनों जड़ लईयावो मारे विभीषनने लंकाना राज्यनों अभिषेक अत्यारेज करावी देवो छे सुग्रिवने आगम्यों नहीं सुग्रिव ते वक्ते बोल्यों छे राजनीती कहे छे के युद्धना समय राजा सेनापतिने आधिन होगो छोईये तमारा सेवक तरीके नहीं पन तमारा सेनापति तरीके हुँ कमुछ हुँ कि आपनों सोभाव बव उतावडियो छे आपे बव उतावड करी विभीषन आजे शर्ण आजयो तेने लंकानों राज्य आपी जिदू बेचार दिवस पछी कदाच रावण नी बुद्धी सुधरे रावण शर्णे आवे औने सिताजी ने समर्पन करे तो पछी रावण ने तमेशू आपसो विभीषन ने त्या थी गादी उपर ती पाचो उठाडशों माटे अत्यारे विभीषन ने लंकानों राज्य ना आप रगुनाज जी ए त्यारे कही हूँ छे राम बोले छे त्यारे मों विचार करीन एक जवार बोले छे रामजीनी त्रण प्रतिग्णाओ छे एक वचनी, एक बाणी, एक पत्नी व्रत्तधारी भरत जीये पिताजीनू अयोध्यानू राज्य लिदू न थी अयोध्यानी गादुई हजी खाली छे रावण जो शर्णे आवशे तो भरत जीने समझाविश अने अयोध्यानू राज्य हुँ रावण ने अपाविश रावण ने हुँ अयोध्या पती बनाविश पन आजे तो विभिशनने लंकानू राज्य आपिऊ छे विभीषण शरन आयो करयो लंका धीश यह सुनी रावन शरन आये तो करहू को सला देख्ष रावन शरन आउसे तो तेने अयोध्यानो राज्या आपीशन अमें चार भाईयो वनमा रहीशन तेत समये विभीषणने लंकानो राज्य आपवा अभिशेक करवामा आवयो विभीषणने लंका छोड़ी त्यारे तेना मनमा संकल्प ठायेलो के रावनना मर्यापची लंकानो राज्य प्रभुमने आपशे ते संकल्प पूल्ण करयो छे पचितो समुद्र उपर पत्थर नो पूल बांजयो, पत्थर उपर नाम नाम लखवा थी, पत्थर तरे छे, राम नाम ती जड़ पदार तरे तो मनुष्य शा माटे न तरे, मनुष्य अभावसागर न तरी जये, विश्वास राखी, शद्धा थी, राम नाम नो जब करिये कलिकाल मा विजो कोई उपाई पन नखी, पत्थर पन राम नाम थी तरी जाये छे, रगुना जी ये लंका मा प्रवेश करो छे, अंगद ने विश्टी करवा मोकलो छे, अनेक राक्षसो ने मार्या छे, इंद्रजीत ने लक्षमन बच्चे, बयंकर युद्ध थयू, लक् इंद्रजीत नो हाच सूलोचना ना आंगणा मा आवयो, ते आथे लक्षमन साथे लड़ता मारो वत थयो छे, सूलोचना ये विलाप करेो, मारे हवे जिव्वू न थी, मारा पति देवनो हाथ मलयो छे, पन मस्तक लाओ, मस्तक लई ने मारे सती थवू छे, सूलोचना पत इंद्रजीत backend मारी पासे आवयो न थी, वानरो ते रामजी पासे लई गया, सूलोचना गहे शे, सूलोचना ये विलाप करेो, तो रामजी पासे जा, તારા પટી ના મस्तક રામ જી યાગ્લતી તેને જોરૂર મળી જર્ષે केनी पासे जा अग्णी मां प्रवेश कर्या पहला तु राम जीना दर्शन कर। राम दर्शन विना जीवने साचु सुख मरतू नथी औने मरण सुधरतू नथी। श्री राम दर्शन विना जीवन सफल थवानी वात एक बाजू छै। सुलो चना आये कयूं मने शत्रू पासे केन मोकलो चूं। मोती सुन्दर छूं। त्या जैस तो मने जोतां शत्रू नी दानत बगडशेत अनर थशे। मने शत्रू पासे मोकल वननु खारण शूं। क्यारे रावने के वक्ते राम जी ना खुब वखान करया चै। रावने कयूं छे राम जी जगतनी बीजी स्त्रीयोंने मात्रू बत जुवै चै। राम दर्बार मा अन्याई थाई पर नहीं। बेटा मने पूर्ण विश्वास चे। आ जगत मा राम जी जेवो कोई महान थयो नथी। तु राम ने शर्णे जा, जरूर ते ओ तने मस्तक आपशे। राक्षसों पन राम जीना वखान करे छे। शत्रू जेना वखान करे ते परमात्मा। घरनालो को खोटा वखान करे छे। शत्रू वखान करे तो साचु गणू सुलोचना राम जी पासे आवया छे राम जी ये तेने मान आप्यू छे तेना वखान करया छे सुलोचना मस्तक मागे छे सुलोचना एक कयू के मारा पतिनो हाथ मारा अंगना मावयो औने पत्तर लखी आपनो तेने पुछवामा आवियू ज़ड हाथ किम लखी शके तू तारा पतिनी प्राथना कर आने आखो हस शे तो मन्शू के ज़ड हाथे पत्तर लख्यो छे सुलोचना बहु मनावे छे मस्तक हस्तू न थे नात तेमे नहरात थाया छो आ सामणी ने मस्तक डोलवा लागियू स्मित हार्स्य कर यू शेशनाग लक्ष्मन थाई ने आविया छे मस्तक के सुलोचना ने कयो तारा पिताय मने मार्यो आजे ससरा जमाईन युद्ध थायू ना आतू आजे बे पत्ति ब्रत्तावन युद्ध थायू अतू उर्मिला ने सुलोचना नू सुलोचना नी हार थ सुलोचना लक्षमन जी ने कहा चे के जीत तमारी न थी पन जीत तमारा पत्नी उर्मिलाने छें। अने तेनी हार थे उर्मिलाना पती लक्ष्मन जी सर्व मां मत्रुभाव राखेशे तेथी तेनू बलवद्यू अने तेनी जीत थाई हरी ही ओ अने तेनी जीत बलवद्यू